Hello everyone, welcome back to Microb Talk, your own YouTube channel. I am Himanshi once again with you. और आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन को ही हम लेकर के चले थे, उसी का फिफ्थ पार्ट है। बट आज हम नाइट्रोजन को फिक्स करना नहीं, वापस से नाइट्रोजन denitrification सीखेंगे। यानी कि जो नाइट्रोजन की हमने अलग अलग फॉर्म फिक्स की थी वो वापस से एटमॉस्फेयर में कैसे नाइट्रोजन में चेंज होती हैं। तो इसके लिए हम टू प्रोसेस पढ़ेंगे, एक है Dissimilatory nitrate Reduction और दूसरा Anammox रिएक्शन। तो यस, बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है आज की, तो वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें अगर वीडियो पसंद आए तो। तो चलिए आगे शुरू करते हैं और जानते हैं। इससे पहले वाले पार्ट मैंने आपको पूरा समझाया था कि अमोनिया का एसिमिलेशन कैसे होता है, नाइट्रेट रिडक्शन कैसे होता है या फिर नाइट्रेट का एसिमिलेशन कैसे होता है, ठीक है। जिसमें मैंने आपको टू रिएक्शंस पढ़ाई थी, कौन सी? यस, पहली पढ़ाई थी नाइट्रेट रिडक्शन, दूसरी पढ़ाई थी नाइट्राइट रिडक्शन नाइट्रेट एसिमिलेशन में, ठीक है। जिसमें हमने क्या सीखा था, एक बेसिक आप लोगों का क्लियर कर देती हूँ यहाँ पे। यस, इसमें हमने पढ़ा था नाइट्रेट के एसिमिलेशन में जो हमारा नाइट्रेट होता है, ठीक है, किस फॉर्म में होता है, एन ओ थ्री नेगेटिव, जो कि एक एंजाइम नाइट्रेट रिडक्टेज की हेल्प से क्या बनाता है, एन ओ टू बनाता है, यानी कि नाइट्राइट बनाता है। अब ये नाइट्राइट जो होता है ये क्या बनाता है, अमोनिया बनाता है, ठीक है। काफ़ी बड़ा प्रोसेस होता है ये, जिसमें कौन सा एंजाइम यूज़ होता है, नाइट्राइट रिडक्टेज, और इसमें कौन सा यूज़ हो रहा है, नाइट्रेट रिडक्टेज, ठीक है। तो ये जो रिएक्शंस हैं ये लाइट की वजह से फास्टर होती हैं, बट यस आज का जो हमारा मेन कंसंट्रेशन रहेगा वो किस पे रहेगा, Dissimilatory nitrate Reduction से Anammox रिएक्शन पे। तो वापस से आते हैं यहीं पर और वापस से थोड़ा सा जानते हैं Assimilatory Reduction होता क्या है, ठीक है, तभी हम डिसिमिलेटरी को अच्छे से समझ पाएंगे। तो जो प्रोडक्शन है नाइट्रेट का वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये वो नाइट्राइट नाइट्रेट है वो रिड्यूस हो सकती है एज अ, और साथ साथ इनकॉर्पोरेट हो सकती है एज अ ऑर्गेनिक नाइट्रोजन। ये जो पूरा प्रोसेस है इसे हम क्या कह रहे थे, Assimilatory nitrate Reduction कह रहे थे। और ये जो इस रिएक्शन का यूज़ है वो क्या है कि वो as a source of organic nitrogen use होती है, फॉर एग्जाम्पल के लिए Assimilatory Reduction. Because ये जो Assimilatory Reduction है किसका, नाइट्रेट का अमोनिया में, ठीक है, अभी बताया था मैंने आपको टू रिएक्शंस होती हैं इसमें। ये एनर्जेटिकली एक्सपेंसिव होता है, यानी कि काफ़ी एनर्जी लग जाती है इसमें। तो जो नाइट्रेट है वो समटाइम एक्यूमुलेट हो जाती है as a transient intermediate. So इसके अल्टरनेटिवली यानी कि ये इसके विपरीत माइक्रो ऑर्गेनिज्म में एक पाथवे होता है, पूरा सिस्टम चलता है जिसमें माइक्रोब्स क्या करते हैं, नाइट्रेट को सर्व करते हैं as a terminal electron acceptor, ठीक है, ड्यूरिंग एनारोबिक रेस्पायरेशन। यानी कि नाइट्रेट को क्या करेंगे, वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर की तरह यूज़ करेंगे एनारोबिक रेस्पायरेशन में। यही क्या कहलाता है हमारा Dissimilatory nitrate, Dissimilatory Reduction कहलाता है, ठीक है।
एक और इंपॉर्टेंट टर्म आती है यहाँ पर हमारा denitrification. Denitrification क्या है? सो नाइट्रेट क्या है, रिमूव होता है कहाँ से, इकोसिस्टम से, एंड रिटर्न हो जाता है एटमॉस्फेयर में as a dinitrogen N two की फॉर्म में, ठीक है, through a series of reaction, यानी कि बहुत सारी रिएक्शंस होती हैं उसमें, जिन्हें हम कलेक्टिवली क्या कहते हैं, denitrification कहते हैं। अब जब क्या है प्रोस, पूरा जो रिएक्शन है वो क्या प्रोड्यूस करती है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में बाय प्रोडक्ट रिलीज करती है, जिसका रिजल्ट क्या होता है, loss of nitrogen from the local environment to the atmosphere, यानी कि जो हमारे अर्थ पे फिक्स नाइट्रोजन थी वो वापस से कहाँ चल जाती है, इस फॉर्म में, ये इस फॉर्म से डायरेक्टली चल जाती है हमारी एन टू की फॉर्म में एटमॉस्फेयर में लौट जाती है, ठीक है। अब जो हमारा dissimilatory nitrate reduction है, ठीक है, dissimilatory nitrate reduction क्या है, उससे पहले थोड़ा सा एक बार मैं आपको नाइट्रोजन साइकिल दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, ये हमारी नाइट्रोजन फिक्सेशन के थ्रू ऑर्गेनिक नाइट्रोजन में चेंज हुई, then अलग अलग प्रोसेस के थ्रू वो N O two, N O three, बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, ठीक है। आपस में कन्वर्जन के बाद ये क्या चल जाती है, वापस से कहाँ चल जाती है, एन टू की फॉर्म में एटमॉस्फेयर में चल जा रही है, जिसे हम क्या कह रहे हैं, denitrification. नेक्स्ट हम बात करेंगे dissimilatory nitrate reduction के बारे में। सो, ये जो डिसिमिलेटरी प्रोसेस है जिसमें क्या हो रहा है, जो नाइट्राइट है वो यूज्ड हो रहा है एज इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, ठीक है, एनारोबिक रेस्पिरेशन में। यूजुअली ये इन्वॉल्व होता है किस, इसमें कौन कौन इन्वॉल्व होते हैं, हेट्रोट्रॉप्स जैसे कि स्यूडोमोनास डीनाइट्रिफिकेंस, ठीक है। जो मेजर प्रोडक्ट हैं denitrification के, उसमें क्या क्या आता है, हमारा नाइट्रोजनस गैस, नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है, एन टू ओ यानी कि, और नाइट्राइट यानी कि एन ओ टू, ठीक है। ये क्या हो सकते हैं, या तो ये एटमॉस्फेयर में वापस लौट जाएंगे या फिर क्या हो सकते हैं, एक्यूमुलेट हो सकते हैं, ठीक है। जो नाइट्राइट है, ठीक है, is of environmental concern, ठीक है, क्या इसकी क्योंकि ये क्या अगर एक्यूमुलेट हो जाए हमारे इन्वायरमेंट में तो ये कैसे कंट्रीब्यूट करेगा, as a formation of carcinogenic nitrosamine, ठीक है। ये एक केमिकल प्रोड्यूस करेगा जिसका क्या नाम है, नाइट्रोसेमाइन, और इसका इफेक्ट क्या होगा कि ये कार्सिनोजेनिक हो सकता है, यानी कि कैंसर प्रोड्यूस कर सकता है। फाइनली क्या होगा, जो नाइट्रेट है can be transform into ammonia, ठीक है, वो ट्रांसफॉर्म हो जाएगा किसमें, अमोनिया में। किस प्रोसेस के थ्रू, dissimilatory reduction के थ्रू, बहुत सारे बैक्टीरिया के थ्रू, जिसमें कौन कौन से आते हैं, जियोबैक्टर मेटेली रेड्यूकेंस, ठीक है, नेक्स्ट है डीसल्फोविब्रियो स्पीशीज एंड क्लोस्ट्रीडियम स्पीशीज, ठीक है, ये इसकी एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। इससे अलग आती है अब एक दूसरा प्रोसेस होता है, कौन सा, Anammox reaction and anaerobic ammonia oxidation, ठीक है। अब ये रिएक्शन क्या है, ये एक अल्टरनेटिव मेथड है, ठीक है, जो बहुत सारे मतलब क्विक शॉर्टकट में कहूँगी इस मेथड को नाइट्रोजन की प्रोसीडिंग के लिए।
इन्वायरमेंट में। सो एक रिसेंट आइडेंटिफाई ये एक रिसेंट फॉर्म आइडेंटिफाई की गई है नाइट्रोजन कन्वर्जन की, जिसे हम क्या कह रहे हैं? Anammox रिएक्शन या फिर एनॉक्सिक अमोनियम ऑक्सीडेशन या फिर एनारोबिक अमोनिया ऑक्सीडेशन भी इसको कह सकते हैं। इस रिएक्शन में ये पूरी रिएक्शन कैसी है? एनारोबिक है, ठीक है। कीमोलिथोट्रॉप्स इन्वॉल्व होते हैं। कीमोलिथोट्रॉप्स कौन से ऑर्गेनिज्म होते हैं? जो केमिकल्स के थ्रू, इनऑर्गेनिक केमिकल्स के थ्रू अपनी एनर्जी को को का इंटेक करते हैं, अपने न्यूट्रिएंट को इंटेक करते हैं, ठीक है। यूज़ करते हैं किसको? अमोनियम आयन को, ठीक है, एज एन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, और साथ साथ किसको? नाइट्राइट को भी as a terminal electron acceptor, ठीक है। जो कि क्या होगा, जो कि डायरेक्टली रिड्यूस होंगे किसमें? यस, एन टू की फॉर्म में, डाइनाइट्रोजन की फॉर्म में, जो कि हमारे एटमॉस्फेयर में मिलती है, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, या तो एन एच फोर पॉजिटिव को यूज़ करेंगे या फिर एन ओ टू नेगेटिव को यूज़ करेंगे, जिससे ये डायरेक्टली किसको फिक्स कर सकें? यस, हमारी नाइट्रोजन को फिक्स कर सकें हमारे एटमॉस्फेयर में। अगर इससे पहले वाला जो प्रोसेस हम पढ़ रहे थे उसमें क्या हो रहा था? यस, जो Dissimilatory nitrate Reduction था उसमें क्या हो रहा था कि जो नाइट्रोजन है हमारी उसको वापस से एटमॉस्फेयर में फिक्स करने के लिए हमें क्या बनाना पड़ रहा था, पहले नाइट्रेट बनाना पड़ रहा था, फिर नाइट्राइट, और काफ़ी बड़ा प्रोसेस हो जा रहा था ये। इन इफेक्ट क्या होगा, जो Anammox रिएक्शन है, ठीक है, वो क्या है, एक शॉर्टकट है किसका, नाइट्रोजन प्रोसीडिंग का, ठीक है, directly from ammonia to nitrite without having nitrogen cycle first, या फिर हैविंग साइकिल थ्रू नाइट्रेट, ठीक है। ऑल्दो ये जो रिएक्शन है वो नोन है टू बी एनर्जेटिकली पॉसिबल, ठीक है, क्योंकि एनर्जेटिकली पॉसिबल भी है, ठीक है। बहुत सारे माइक्रोब्स हैं जो कि कैपेबल हैं परफॉर्म करने के लिए Anammox रिएक्शन को, ठीक है, जो कि हमने अभी रिसेंटली डॉक्यूमेंटेड किए हैं। तो एक बार साइकिल की फॉर्म से फिर से इसको समझ लेते हैं, ठीक है। जब क्या हो रहा है, हमारी जो नाइट्रोजन है वो फिक्स होती है तो हम सब नाइट्रोजन फिक्सेशन कहते हैं, लेकिन जब ये इस फॉर्म से वापस से या एन जो हमारा एन ओ टू है, हाँ एन ओ टू है यानी कि नाइट्राइट है, उससे वापस से क्या बना ले रही है, एन टू बना ले रही है, तो उसे हम क्या कह रहे हैं, Anammox रिएक्शन कह रहे हैं। और जब एक साइकिल के थ्रू हमारी नाइट्रोजन वापस से क्या एटमॉस्फेयर में आ रही है तो उसे हम कह रहे हैं denitrification. सो यस, ये था हमारा आज का छोटा सा वीडियो है। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा तो आपको वीडियो को क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और जुड़े रहना है मेरे साथ ऐसी और वीडियो के लिए। इससे पहले भी मैं आप लोगों के साथ नाइट्रोजन फिक्सेशन के बहुत सारे पार्ट शेयर कर चुकी हूँ। फर्स्ट पार्ट मैंने आपको क्या बताया था कि नाइट्रोजन फिक्सेशन क्या होता है, कैसे फिक्स होता है एटमॉस्फेयर एक nitrogen fixation, industrial nitrogen fixation and Biological nitrogen fixation. Second part मैंने आपको एक्सप्लेन किया था बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन कैसे होता है, थ्री टाइप्स बताए थे उसके, associative, free living and symbiotic. Third part मैंने आपको सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था। एंड फोर्थ पार्ट मैंने आपको क्या बताया था, जो हमारा अमोनिया का एसिमिलेशन है वो कैसे हो रहा है और हमारा एसिमिलेटरी नाइट्रेट रिडक्शन कैसे हो रहा है। और आज का क्या बताया मैंने, dissimilatory nitrate reduction and जो हमारे Anammox रिएक्शन है, कौन सी रिएक्शन, Anammox रिएक्शन है, वो कैसे होती है। तो यस, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, जुड़े रहिए Microb Talk से।